सुप्रभाद बच्चों, हम पढ़ेंगे पाट तेरा होली होली रंगों का तहवार है, रंग बिरंगी होली सबको अच्छी लगती है इस तहवार पर अमीर, गरीब, छोटे, बड़े सभी लोग मिलकर होली खेलते हैं इस दिन कोई भेदाव नहीं करता मम्मी पापा ने दीदी से सबके लिए पुराने कपड़े निकलवाए अर्णव ने दीदी से पुछा, दीदी, ये कपड़े तो पुराने हैं, इन्हें आपने क्यों निकाला दीदी ने कहा, अर्णव, कल होली का तहवार है अर्णव ने कहा पर दीदी तहवार पर तो लोग सभी नए-नए कपड़े पहनते हैं फिर आपने हमारे लिए पुराने कपड़े क्यों निकाले दीदी बोली अर्णव जब कल हम होली खेलेंगे तो तुम्हें पता चल जाएगा दीदी ने अर्णव से कहा अर्णव बोला अच्छा दीदी हम होली क्यों मनाते हैं दीदी ने कहा आज मैं तुम्हें होली के बारे में बताती हूँ बहुत पुराने समय की बात है हिरने कश्रिप नाम का एक राजा था वह बहुत ही अत्याचारी और घमंडी था और भगवान पर विश्वास नहीं करता था वह अपने आपको ही भगवान मानता था उसका एक बेटा प्रहलात था वह इश्वर का भक्त था राजा को यह अच्छा नहीं लगता था और वहाँ चाहता था कि उसका बेटा भी उसकी प्रजा की तरहें उसकी पूजा करें इस तरीके से राजा ने अपने बेटे को मारने की यूजना बनाई राजा अपने बेटे से बहुत नाराज था क्योंकि वहाँ इश्वर की भक्ती करता था राजा की नहीं राजा ने गुस्ते में अपने बेटे को जान से मारने की यूजना बनाई इसके लिए उसने अपनी बेहन होलीका से मदद मांगी होलीका के पास आग में नजलने वाली एक चादर थी उसे ओड़ कर आग में बैठने पर शरीर नहीं जलता था होलीका प्रहलात को गोद में लेकर आग में बैठ गई उसने सोचा कि राजकुमार प्रहलात जल जाएगा थोड़ी देर में तेज हवा चली और जिससे चादर उढ़कर राजकुमार प्रहलात पर आग गरी प्रहलात वजगया और इस तरीके से होली का जल कर राख हो गए तब से लोग फालगुन मास की पुणेमा की रात को लकडिया एकटी करके होली का दहन करते हैं और इससे धर्मे की जीत होती हैं इससे इसके दूसरे दिन रंगों की होली होती हैं लोग एक दूसरे पर सगीले सुखे रंग डालते हैं गुलाल लगाकर गले मिलते हैं और गले मिलकर होली मुबारक हो कहते हैं बच्चे पिछकारी में रंग भरकर अपने दोस्तों और आने जाने वाली लोगों पर डालते हैं कुछ लोग रंग भी रंगे रंग उड़ाते हैं, कुछ बच्चे कीचड और गंदे रंगों का भी इस्तमाल करते हैं इसलिए पुराने कपड़े पहनते हैं, ताकि नए कपड़े खराब न हो कीचड और गंदे रंगों से होली नहीं खेलनी चाहिए क्योंकि ये हानिकारक है अर्नो ने कहा दीदी मैं भी कल सब के उपर रंग डालूँगा दीदी ने कहा विचकारी और गुलाल से ही होली खेलना कीचड से नहीं होली मेल जोल का तहवार है इसे हमें हर्शी खुसी से खेलना चाहिए दीदी ने आगे कहा अच्छा अब तुम दादी के साथ बाजार जाओ कल के लिए धेर सारा रंग गुलाल गुबारे और पिछकारी लेकर आओ उसने कहा ठीक है दीदी अब पता चला कि होली के दिन नए कपड़े क्यों नहीं पहनना चाहिए यह कहते हुए अर्णव दादी मा के पास आया और अपने दोनों हातों की मुठी में गुलाल भरकर खोली है होली है कहते हुए भागा और दादी मा को डराने लगा दादी मा भी बच्ची बन गई और इधर उधर भाग भाग कर बचाओ बचाओ चिलाने लगी इस तरीके से खोली का तहवार मनाया गया धन्यवाद